दोस्तों, आप यहाँ पर जो ये Ceiling Fan देख रहे हैं, इसमें मैं आपको ये वाला Capacitor का Connection करके दिखाने वाला हूँ। तो आप भी सीख लीजिए कि Ceiling Fan में Capacitor का Connection कैसे किया जाता है। तो यहाँ पर आप ये चार वायर देख रहे हैं, इसमें दो काला वायर है और दो लाल वायर है। तो ये दो जो काला वाला वायर है ये स्टार्टिंग कॉइल का वायर है और ये जो दो लाल वायर है ये रनिंग कॉइल का वायर है। तो अब आपको क्या करना है, देखिए इन दोनों लाल वाला वायर में से कोई एक वायर लेना है और इन दोनों काला वाला वायर में से कोई एक वायर लेना है। जैसे कि इसमें से मान लेते हैं कि ये वायर ले लीजिए और इसमें से ये वायर ले लीजिए। देखिए आप इन दोनों में से कोई वायर ले सकते हैं, इन दोनों में से कोई वायर ले सकते हैं, एक एक वायर दोनों में से लेना है। तो मैं एक वायर इसमें से देखिए दोनों में से एक एक ले लिया और इन दोनों को आपस में इस तरह से अच्छी तरह से जोड़ देना है। जब इस तरह से एक काला और एक लाल वायर जुड़ जाता है तो इसे कॉमन वायर हम लोग कहते हैं। अब क्या करना है, ये जो Capacitor है इसका Connection करना है। तो देखिए ये जो दो वायर बच जाता है, इन दोनों वायर में ही इस Capacitor का जो दोनों वायर है जुड़ेगा। तो ये कैसे जुड़ेगा वो मैं आपको बताता हूँ। देखिए आप इस तरह से आप इस Capacitor को जोड़ सकते हैं, ठीक है, या फिर आप इस Capacitor को देखिए पलट कर भी जोड़ सकते हैं। देखिए इस तरह से, देखिए इस तरह से आप जोड़ सकते हैं। तो आपकी मर्जी, इस Capacitor में उल्टा सीधा नहीं होता है, आप किधर से भी इस Capacitor का वायर को इन दोनों वायर में इस तरह से जोड़ सकते हैं। तो मैं इन दोनों वायर को देखिए इसमें अच्छी तरह से जोड़ देता हूँ। तो देखिए मैं ये दोनों वायर को इसमें अच्छी तरह से जोड़ दिया। अब इस Capacitor को मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर जहाँ पर एक Capacitor को फंसाया जाता है वहीं पर मैं इसे फंसा देता हूँ इस तरह से। अब आप यहाँ पर देखिए मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ पर इस कनेक्टर में आपको तीन होल दिख रहा होगा। देखिए यहाँ पर एक दो तीन, तीन होल है ना इसमें। तो इसमें क्या करना है, देखिए ये कॉमन वाला वायर जो है, ये वाला वायर को क्या करना है, देखिए कनेक्टर के नीचे वाले होल में या ऊपर वाले होल में, किसी एक होल में, दोनों में से किसी एक होल में आपको इसे जोड़ देना है। और इस वायर को क्या करना है, इसे भी आपको कनेक्टर के दोनों, ये ऊपर वाला या नीचे वाले होल में डालना है। यानी कि आपको देखिए इस तरह से ये कॉमन वाला वायर और ये जो Capacitor और रनिंग का वायर है रेड वाला, इसे इस तरह से जोड़ना है, ठीक है। या फिर आप इसे पलट कर भी जोड़ सकते हैं, ठीक है। देखिए ये इस तरह से आप पलट के भी इस वायर को, देखिए मैं आपको दिखाता हूँ, इस तरह से जोड़ सकते हैं। तो मैं क्या करता हूँ, इसे यहाँ पर अच्छी तरह से जोड़ लेता हूँ। जोड़ने के बाद आपको दिखाता हूँ तो आपको समझ में आएगा।
देखिए मैंने यहाँ पर वायर को अच्छी तरह से जोड़ दिए हैं, देख लीजिए। अब यहाँ पर जो ये वाला वायर बच जाता है, इस वायर को यहाँ पर जोड़ना है बीच वाले में, ठीक ना। तो मैं इस वायर को जो है कि बीच वाले में जोड़ देता हूँ, जोड़ने के बाद आपको दिखाता हूँ। देखिए यहाँ पर ये पंखे का Connection हो गया, Capacitor Connection हो गया। तो इसी तरह से Connection किया जाता है। अब आपको क्या करना है, देखिए यहाँ पर जो है कि आपको लाइन देना है। तो मैं यहाँ पर लाइन का वायर जोड़ लेता हूँ। लाइन का वायर जोड़ने के बाद आपको दिखाता हूँ। देखिए मैंने यहाँ पर लाइन का जो ये वायर है मैंने अच्छी तरह से जोड़ दिए हैं। अब ये देखना होगा कि इस पंखे का जो Connection हुआ है ये सही हुआ है या नहीं। तो मैं क्या करता हूँ, इसमें स्क्रू ड्राइवर लगा देता हूँ और इसमें लाइन देता हूँ और घुमाकर देखता हूँ कि ये सही घूमता है या नहीं। ये तो सारा कुछ गड़बड़ हो गया, ये तो पंखा उल्टा घूम रहा है। अब ये उल्टा घूम रहा है तो अब क्या करें? तो मैं आपको बताता हूँ कि अगर आपके साथ भी ऐसा हो जाए, पंखा उल्टा घूमे, तो आपको क्या करना है। तो मैं आपको बताता हूँ इसका Connection में क्या बदलाव करना है। तो ये पंखा देखिए रुक गया। अब मैं आपको बताता हूँ कि आपको क्या करना है। अगर दोस्तों आपके साथ भी ऐसा हो कि आप Connection करते हैं और पंखा उल्टा घूमने लगता है, तो देखिए आपको क्या करना है। यहाँ का जो ये ऊपर वाला ये जो दोनों वायर देख रहे हैं, ये वाला, इस वायर को और यहाँ नीचे वाला जो ये दोनों वायर है, इस वायर को पहले आपको खोलकर बाहर निकाल लेना है। तो मैं इसे खोलकर बाहर निकाल लेता हूँ, उसके बाद आपको समझाता हूँ। देखिए ये बाहर निकल गया। अब इस वायर को बाहर निकाल लेते हैं। तो देखिए ये वायर भी बाहर निकल गया। आप यहाँ पर जो ये दोनों रेड वाला वायर देख रहे हैं, इन दोनों वायर को क्या करना है, अदला बदली कर देना है। देखिए ये वाला रेड वायर यहाँ जुड़ेगा और ये वाला रेड वायर यहाँ पर जुड़ जाएगा। तो क्या करना है मैं आपको बता रहा हूँ, ये वाला रेड वायर को इस सफ़ेद वाले वायर में जोड़ देना और इस रेड वाले वायर को इस ब्लैक वाले वायर में जोड़ देना है। तो देखिए मैं इन दोनों रेड वायर को अदला बदली कर देता हूँ, यानी कि बदल देता हूँ दोनों ही रेड वायर को एक दूसरे के साथ। तो देखिए ये वाला रेड वायर को मैं इस सफ़ेद वाले वायर में देखिए इस तरह से जोड़ देता हूँ, ठीक है। और ये जो दूसरा वाला रेड वायर है इसे मैं इस ब्लैक वाले वायर में जोड़ देता हूँ। यानी कि ये जो दोनों रेड वायर है इसे आपको अदला बदली कर देना है, बस यही करना है। अब आप देखिए ये दोनों रेड वायर जो है अदला बदली हो चुका है। अब मैं इसे उसी तरह से Connection कर देता हूँ, जैसे यहाँ पर पहले से Connection था उसी तरह से इन दोनों वायर को यहाँ पर Connection कर देता हूँ, उसके बाद आपको दिखाता हूँ। देखिए मैंने इसमें अच्छी तरह से Connection कर दिए हैं। अब मैं इसमें लाइन देता हूँ और देखता हूँ कि ये सीधा घूमता है या नहीं। तो देखिए मैं इसमें लाइन दे रहा हूँ।
तो देखिए अब ये पंखा सीधा घूमने लगा है। अगर आपके साथ भी ऐसा प्रॉब्लम हो जाए कि आप Connection करते हैं और आपका पंखा उल्टा घूमने लगता है, तो आपने देखा कि मैं किस तरह से आपको बताया कि अगर Connection उल्टा हो जाए तो उसे सीधा कैसे किया जाता है, ये भी आपने सीख लिया। और ये भी सीख लिया कि Ceiling Fan का Connection किस तरह से किया जाता है।